प्रेम के व्याख्यान पर लेक्चर देता है वो अपने सच्चे प्रेम की बात करता है आज हम सेकंड पोईम की चर्चा करेंगे और सेकंड पोईम जो मिल्टन के दुवारा लिखी गई है पोईम्स भाई मिल्टन मिल्टन के दुवारा ये पोईम लिखी गई है अब इस सेक्षन में मिल्टन ने आपको दो पोईम दी है जो आपको पढ़नी है आपको दो पोईम की चर्चाएं करनी है और दोनो पोईम को आप समझना है ठीक है एक तो आपको दिया है On Time और दूसरी पोईम है On Sexpare, 16, 13 तो यहाँ पर दोनो पोईम को हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले Milton को हम जानेंगे दोनों पोईम पढ़ने से पहले हम मिल्टन के बारे में चर्चा करेंगे बच्चो मिल्टन एक बड़ा नाम है अंग्रेजी साहिते में और जोन मिल्टन सेक्सपेर के बाद आता है तो सेक्सपेर के बाद आने वाला यह दूसरा नाम है और अंग्रेजी साहित्ते का सबसे बड़ा नाम है और आज ये world famous है आज सारी universities, world की सारी universities में इनका नाम चलता है, इनकी poems इनके रचनाएं पड़ी जाती है और इन्होंने बहुत मेहनत के साथ ये कविताएं लिखी है ठीक है, तो आज सबसे पहले हम Milton के बारे में जानेंगे उसके बाद में हम पहली poem की चर्चा करेंगे न तो चलिए, तो आप आजाएं poems by Milton, तो सबसे पहले Milton को जान लेते हैं बच्चों, John Milton जिसका जन्म हुआ था 1608 में और मृत्तिविती 1614 में 1608 एं 1674 Milton के बारे में आप थोड़ा सा जानें क्योंकि अंग्रेजी सहित्ते में आपको इन लोगों को जानना बहुत आवश्यक है, इन poets को जानना बहुत आवश्यक है चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पढ़ने से पहले हम Milton के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा द्यान देंगे ना चलिए तो पहली लाइन डिसकस करते है John Milton began writing poetry at the age of 10 John Milton ने began शुरू किया writing poetry poetry लेखन at the age of 10 10 साल के उम्र में बच्चो ये 10 साल के उम्र में ही इन्होंने poetry लिखना शुरू कर दिया इनमें इतना जुनून था कि 10 साल की उमर में इन्हों ने अपनी रचनाय सुरू कर दी ए न तो जोन मीलटन बिगैन राइटिंग पोईटरी जोन मीलटन ने बिगैन कंव लगा realistically भीकिया राइटिंग लेकं पोईटृ पोईटरी लेकं सुरू किया at the age of 10 10 साल की उम्र में ठीक है after finishing his formal education उनकी उपचारिक शिक्षा समाप्त करने के बाद at Cambridge, Cambridge में Cambridge जगह का नाम है Cambridge में उनकी उपचारिक शिक्षा समाप्त करने के बाद he read almost everything available उन्होंने पड़ा लगबग प्रतेक उपलब्द चीज Latin बहसा में, Greek बहसा में, Italian बहसा में और English बहसा में वहाँ उस समय जितनी भी Latin, Greek, Italian, English बहसा में जितनी भी available चीजे थी रचनाई थी उन्होंने उनको लगबग पढ़ाया ना इतना जुनून था कि उन्होंने चार-चार भासाओं की बुक्स को उन्होंने उस समय पढ़ डाला तो एक एरा है, after finishing his formal education उनकी ओपचारिक सिक्षा समाप्त करने के बाद at Cambridge, Cambridge में, he read almost everything available उन्होंने लगबग पृत्यक उपलब्द चीज पढ़ी in Latin, Latin भासा में, Greek भासा में, Italian भासा में और English भासा में तो Latin, Greek और Italian और English भासा में लगबग पृत्यक उपलब्द चीज उन्होंने पढ़ी, ठीक है हिवाज appointed Latin Secretary उनको नियुक्त किया गया था appointed का मलब होता है, नियुक्त करना उनको नियुक्त किया गया था Latin Secretary एक Latin सचिव, उनको एक Latin सचिव नियुक्त किया गया था वेहरी worked so hard, जहां पर उन्होंने इतना कठिन कारिये किया that ice train कि उनको आखों का दोस हो गया आखों की परेशा नहीं हो गई, ice train हो गया ठीक है तो ध्यान रगणा इतना पढ़ा उन्होंने बच्चों इतना सारी रात रात पर जाके सारे दिन उन्होंने इतनी पढ़ाई कि इतना work किया अपने आपको इतना लगा दिया कि उनकी आखों में problem होने लग गया ice train हो गया, आखों का दोस हो गया, ठीक है क्योंकि यह रात बर पढ़ते रहे हैं और आपको बता इसके कारण वो क्या है पैतालिस साल की उम्र में पूरी तरह से अंधे हो गया, तो आप यह चेक करें तो यह ध्यानग न यह point अंधे हो गया थे पैतालिस साल की उम्र में ठीक है तो यहां पर आप दुब़रा देखें उनको न्यूक्त किया गया था लेटिन सेक्रेटरी वेहरी worked so hard जहां पर नोंने इतना कठिन कारिये किया देट आई स्टेंड कि उनको आखों का दोस हो गया from years of late night reading वो भी किस से बरसो के देर रात पठन से पढ़ने से from years of late night reading देर रात तक बरसो के देर रात तक पठन से देर देर रात तक वो पढ़ते थे सारी रात वो पढ़ते थे उसके कारण उनको आखों का दोस हो गया कोजडिम और उनके लिए कारण बना to become totally blind पूरी तरह से अंदा होने का at the age of 45 45 साल की उमर में और उनके लिए ये कारण बना ये चीज सारी रात पढ़ना ये चीज उनके लिए कारण बना तो become totally blind पूरी तरह से अंदा बनने का at the age of 45 45 साल की उमर में अब आप जान सकते हैं अंग्री जी साहित थे के बच्चे बिलकुल ध्यान अखना की जोन मिल्टन कौन से उमर में अंदा हो गया था 45 साल की उमर में और उसका रीजन आप समझी गया देर देर रात तक पढ़ना सारे दिन पढ़ना वर्क करना आना तो ये उनको आँखों का दोस हो गया अंत में ये 45 साल की उमर में अंदे हो गया है ठीक है In the final years of his life उनके जीवन के अंतिम वर्सों में In the final years of his life उनके जीवन के अंतिम वर्सों में He wrote, उन्होंने लिखा Paradise Lost and Paradise Regained उन्होंने दो बुक्स लिखी बहुत फेमस बुक्स है पूरा वर्ड पढ़ता है उन्होंने उनके जीवन के अंतिम वर्सों में लिखा एक तो Paradise Lost और एक Paradise Regained दो किताबे लिखी जिससे वो बहुत फेमस हो गए थ्रो डिक्टेशन सब्द विन्यास के माध्यम से है थ्रो यानि के माध्यम से डिक्टेशन सब्द विन्यास सब्द विन्यास के माध्यम से तो उन्होंने अंतिम वर्सों में Paradise Lost लिखा जो कि बहुत फेमस इसनकी बुक है Paradise Regan बहुत फेमस है लास्ट वर्सों में इन्होंने ये दो कितावे लिकिया रहा तो ये आप जाने हैं हाला कि पूस्ता नहीं एक्जाम में पर आपको ध्यान रखना है क्या आप Milton को पढ़ने जा रहे हैं Milton की पोईमस को आप पढ़ने जा रहे हैं तो आप ध्यान रखेएगा ना चलिए बच्चो बढ़ते आगे पहली पोईम हम पढ़ने जा रहे हैं ओन टाइम चलिए ओन टाइम बच्चो इसको पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जिस समय मिल्टन थे वो समय वो समय बहुती खराब था और मिल्टन उस समय से बहुती दुखी थे ऐसंतुष्ट थे क्योंकि वो जो समय था उनके टाइम का वो जो समय था वो बहुत ही ऐसा था कि लोग वहाँ पर अपराद कर रहे थे बदमासिया कर रहे थे आक्रमन हो रहे थे एक दूसरे से इर्शा करते थे एक दूसरे को मारते काटते थे तो ये उस समय से बहुत ही नारास थे और ये इतने दुखी हो गए उस समय को लेकर उस वर्तमान समय को लेकर कि ये समय से ही आगरे करने लगे कि अरे तुम चले जाओ समय तुम चले जाओ तुम जाओगे बुरा समय चले जाओगे तुम जाओगे तो अच्छा समय आएगा तो बच्चो यह system भी है कि जब खराब समय होता है तो रहता है पर वो उसके जाने के बाद अच्छा समय भी आता है तो यहाँ इस poem में वो समय से request कर रहे हैं समय से कह रहें कि आप चले जाएए कितना दुखी करेंगे हमें तो समय को यहाँ पर वो denote करता है न तो चलिए enjoy यह poem का बहुत अच्छी poem है तो आप समझी गए कि उनके time का जो खराब समय था उस समय से गुजर जाने के लिए वो अन्रोद करते हैं समय से कि आप गुजर जाएं ठीक है क्योंकि उस समय लोग एक दूसरे से इर्शा करते थे एक दूसरे के प्रति दिखावा करते थे न औ इस तरह के एक दूसरे के प्रति इर्शा के भाव रखते थे तो समय से कह रहा है तो चलिए एंज्योई करिए परियम का बढ़ते आ गया न तो समय से कह रहा है फ्लाई अरे चले जाओ फ्लाई का मतलब चले जाओ उड़ जाओ एंवियस टाइम इर्शालू समय इर्शालू समय तुम चले जाओ एंवियस इर्शालू टाइम समय बच्चों इर्शालू समय का मतलब वही बात आप समझ सकने है कि इर्शालू समय का मतलब वो उस समय वहाँ पर जो संसार में इर्शा है व्यापती एक दूसरे के प्रति ल आरकाट मचीवी थी है ना एक दूसरे पर कोई विश्वास नहीं करता था तो वो समय बहुत खराब था तो उस समय को इन्होंने किस रूप में संबधित किया है इरिशालू समय ना तो कहते हैं उड़ जाओ चले जाओ फ्लाई उड़ जाओ चले जाओ इरिशालू समय तिल द तो यह आर्चे एक वर्ड ध्यान अखना तो इसे पोईम में यूज करते थे पहले कभी तो आप समझ गया होंगे कि उस समय का टाइम कितना खराब था कभी दुखी था ऐसंतुष्क था क्योंकि वहां हर जगे एक दूसरे के प्रतित दिखाओ और इरिशालू समय का है तो ऐसंते समय से कहता है कि फलाई चले जाओ इरिशालू समय कब तक जब तक कि तुमारी दोर समाप्त ना हो जाए चलोग इतनी दूर चले जाओ जितना संभग हो EK दो सी चले जाओ जितना संब्व docки आप समझ गया हुए कि यहां पर समय को समय को इस दो reducing ना च्छहर्यन दोड़ आ इन च्र sû्ट अठून और दाई जो आर्चे एक बरड़ा थ कॉन आई एन्वेस टाइम इंशालू समय तुम चले जाओ जब तक कि तुम्हारी दोड़ समाप्त ना हो जाए ठीक है जब तक कि तुम्हारी दोड़ समाप्त ना हो जाए अर्था बहुत दूर चले जाओ ना चले फिर वो कहता है कोलों आग्रह करो कोलों ने होता है आग्रह करना इंसिस्टे ना हां वो कहता है समय से कि तुम आगरे करो दल लेजी लेड़न स्टेपिंग आवर्स बच्चो देया रखना Kingdom चार वर्ड में लेजी ओता है शुस्त भारी कदमों वाले घंटों से लेजी यानि शुस्त लेड़न भारी स्टेपिंग कदमों वाले आवर्स से नि वो उनसे कह रहा है कि समय तुम आग्रे करो किन से सुस्त भारी कदमों से चलने वाले घंटों से तुम आग्रे करो समय से कह रहा है तुम आग्रे करो लेजी सुस्त लेडन भारी स्टेपिंग कदमों से आवर चलने वाले घंटों से तुम आग्रे करो whose speed जिन की गती जिन गंटों की गती आप यह समझ सकते हैं कि बिल्कुल slow time चल रहा हुआ बुरा समय गुजर ही नहीं रहा तो ऐसा लगता है जिसे बहुत ही सुस्त सा time निकल रहा है तो ध्यान रहा है को लोन तुम आगरे करो किस से अपने सुस्त भारी कदमों से चलने वाले घंटों से ठीक है whose speed जिन की गती जिन गंटों की गती is but the heavy plummet space जो कहा है भारी भारी pendulum की गती के समान है बच्चों आपने देखा होगा pendulum heavy यह नहीं भारी plummet से नहीं pendulum आपने कभी ऐसी घड़ियां देखे कि आपको पता कि जिसमें एक गंटा सा लटका होता है उसमें वो टन टन सा बसता रहता pendulum बोलते है उसको क्या बोलता है pendulum पेले प्राचीन समय में चलती थी pendulum जिसे चार बज़गे तो टन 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 वो बज़गे तो यह pendulum बोलता है न ठीक है तो वो कह रहा है समय से आग्रह कर रहा है समय से request कर रहा है कि तुम आग्रह करो तुमारे भारी कदमों से चलने वाले गंटों से सुस्त भारी कदमों वाले गंटों से तुम आग्रह करो समय जगे रहा है जिन की गती जिन घंटों की गती किसके समान है हेवी प्लमेट स्पेस भारी पेंडूलम की गती के समान है ठीक है तो आप उनसे भी आगरे करो ना सिधा समय को रिजोट कर रहा है एंड गलट दाइसेल्ब और तुम निगल जाओ और तुम गलट निगल जाओ खा जाओ ठीक है दाइसेल्ब तुम खुद निगल जाओ विद वोट दाइ वोम डिवर जो कुछ तुमारा पेट निगल सकता है हाँ और जो कुछ भी तुमारा पेट निगल जाए उसे तुम सब निगल जाओ उन सब चीज को तुम निगल जाओ ना, ठीक है जो भी तुम्हारा पेट निगल सेके उनको निगल जाओ, मतलब उनको समात कर दो, हाणा, चलिए, जो कुछ तो ध्यान ने ना गे, जो पुम्हारा पेट निगल सकते हैं उस समय को निगल जाओ which is no more than what is false and mayn दियान देना बच्को आगे है न क्या क्या चीज के लिए कह रहा हो न हाँ जो अधिक कुछ नहीं है जो अधिक कुछ नहीं है किसके सिवाए than what is false and mayn एक जूटा दिखावा और वेरता के सिवाए कुछ नहीं है which is no more than what is false and mayn जो अधिक कुछ नहीं है, जो अधिक कुछ नहीं है, देन के सिवाए, जो कुछ दिखावा और वेर्था है, उसके सिवाए, कुछ नहीं है, और जो केवल, और जो केवल क्या है, मोल्टर ड्रोज, नासवान वस्तु हैं, जो केवल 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 नासवान वस्तु से ज़्यादा कुछ नहीं है, तो बच्चों वह कह रहा है कि यह सा मोल्टा को से ज़्यादा कुछ नहीं है केवल मॉल्टल ज्यूग से ज्यादा कुछ नहीं है ना सुभान उस चीजों से ज़्यादा कुछ नहीं है इन सब को तुम निगल जाओ तो बच्चो यहां पर एक क्रशन ज्याता था कि जूत किसे का आ गया है नास्वान वस्तने सब चीजें जूत है दिखावा है छलावा है का पट है इरच है है सब नास्वान चीजेंग इनको मोल्टल ड्रोस का आगया है ना ठीक है तो रिक्वेस्ट कर रहा है कि और तुम उनको निगल जाओ जो कुछ भी तुम्हारा पेट निगल सकता है विच इस नो मोर जो चीजे जदा अधिक कुछ नहीं है सिवाए जूट और दिखावे के और वेर्ता के और यह केवल मेरली मॉल्टल ड्रोस केवल क्या है नासवान ड्रोस है निकरष्ट वस्तों हैं चीजे हैं ठीक है और तुम यह ऐसा करोगे तो तुमारा भी कोई नुकसान नहीं होगा ठीक है हमारा कोई नुकसान नहीं होगा इनको निगल जाओ इन चीजों को लिटिल इस आवर लॉस और इस सब में हमारा कुछ भी नुकसान नहीं होगा तो वो समय से आगरे करता है कि इन सारे मोल्टर डोस्ट को निकल जाओ और जल्दी से यहां से उड़ जाओ और तुमारे जो यह दीरे-दीरे सुस्त कदमों से चलने वाले जो गंटे हैं उनसे भी आगरे करो जिनकी स्पीड किस से जादा नहीं है बारी पैंडूलम की गती से जादा नहीं है जिनकी स्पीड उनसे गती से जादा नहीं है ना ठीक है बच्चो तो यहां पर इसको आगे हम बढ़ाएंगे तो यह वर्ड याद रखना प्लमेट्स का मतलब क्या होता है हेवी का मतलब क्या होता है यहां पर एंवेस टाइम किसे का एंवेस टाइम क्यों का गया है समय से वो क्या अग्रह करता है मोल्टल ड्रोज क्या है ठीक है किसको निगलने की बात करता है न तो आप समझ सकते हैं कि निगलने की बात कर रहा है मोल्टल ड्रोज को मत इन नासवान जूटे दिखावे चल कपट वाली वस्तुओं को ना ठीक है तो यहां पर अमकल इसको पूरी करेंगे ठीक है तो एंजोई करते रही और पढ़ते